वेलकम स्टूडेंट्स. चलिए तो सबसे पहले आज हम ये समझते हैं कि सी प्रोग्रामिंग होता क्या है, ठीक है? तो क्या है सी प्रोग्रामिंग वो हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए टॉपिक शुरू करते हैं हम लोग सी प्रोग्रामिंग से। तो स्टूडेंट सी प्रोग्रामिंग में सी का क्या मतलब है? कंप्यूटर। सी क्या है? कंप्यूटर है। बट ऐसा एक्चुअल में नहीं होता, मैं इसको अपने ढंग से बता रहा हूँ आपको। सी मतलब है एक लैंग्वेज जो कंप्यूटर से कम्युनिकेट करने के लिए यूज़ की जाती है। अगर ह्यूमंस को कंप्यूटर से कुछ कंप्यूटर को बताना है या कुछ उससे करवाना है तो ह्यूमंस क्या करेंगे? एक इंस्ट्रक्शन देंगे किसको? कंप्यूटर को। तो जिस लैंग्वेज में इंस्ट्रक्शन देते हैं दैट इज़ सी लैंग्वेज या सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। तो ये सारा काम होता कैसा है, इसको एक छोटे से ब्लॉक डायग्राम से समझते हैं। देखिए हमारे पास क्या होता है, कंप्यूटर होता है। क्या होता है? कंप्यूटर एक मशीन है। तो कंप्यूटर जनरली पहले क्या करता था, कंप्यूटेशन वर्क करता था, अभी भी कंप्यूटेशन वर्क करता है। तो मान लीजिए कि अगर आपको कोई भी दो नंबर है ए और बी, ये दो नंबर को आपको क्या करना है, ऐड कराना है, या ए बी की जगह आप ले लीजिए वन और टू, इन दोनों नंबर्स को आपको क्या करना है, ऐड कराना है। तो कंप्यूटर का यूज़ करके अगर आप ये ऐड करवाना चाहते हैं तो आपको इसमें क्या देना पड़ेगा, आपको देना पड़ेगा इसमें इनपुट। क्या देना होगा? इनपुट। वन और टू आप इसमें इनपुट देते हैं तो कंप्यूटर फिर हमें इनको जोड़ करके क्या बताएगा, आउटपुट बताएगा। क्या बताएगा? आउटपुट देगा। तो इस तरीके से एक छोटा सा मैंने आपको एप्लीकेशन बताया कि कंप्यूटर प्रोग्रामिंग में आप वन और टू कैसे देंगे, इसका एक लैंग्वेज है उससे ये जाएगा, और फिर उस वन और टू को कंप्यूटर को क्या करना है, जोड़ना है, घटाना है, गुणा करना है, भाग करना है, ये चीज़ आप प्रोग्रामिंग के थ्रू उसको बताते हैं। और फिर कंप्यूटर वो समझता है कि मुझे क्या करना है और वो फिर उस चीज़ को परफॉर्म करके हमें आउटपुट दे देता है। तो इसमें कोई भी जैसे टास्क है कंप्यूटर से जो हमें कराना है टास्क, मान लेते हैं हमें क्या टास्क कराना है, to add to add two integer numbers, to add two integer numbers. कोई भी दो पूर्ण संख्या को हमें क्या करना है, ऐड करवाना है, जुड़वाना है, मान लेते हैं ये हमारा टास्क है। और मान लेते हैं दो नंबर है, पहला ए है फाइव और दूसरा नंबर बी है सिक्स, और ये कोई भी नंबर हो सकते हैं, अभी मैंने जस्ट फाइव और सिक्स लिया है, ये वेरिएबल यूज़ करेंगे ए और बी इसकी जगह पे, ठीक है। तो ये दो नंबर को अगर हमें ऐड करना है, ये हमारा टास्क दिया हुआ है जो कंप्यूटर के थ्रू हमको परफॉर्म करना है, तो बेटा इसमें तीन चीज़ें होती हैं वो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी।
पहला, पहले तो आप इसको वर्बली समझोगे कि आप कैसे कैसे ये काम करने वाले हो, है ना। तो वो जो भी इंस्ट्रक्शंस आप उसमें लिखोगे उसको क्या बोलेंगे? एल्गोरिदम। क्या बोलेंगे? एल्गोरिदम। मैं भी बनाऊंगा एल्गोरिदम। तो एल्गोरिदम बनाना पड़ेगा, उसमें एल्गोरिदम में क्या करना पड़ता है वो हम समझते हैं। सबसे पहला काम इसमें होता है स्टेप्स बनाना। स्टेप वन, सबसे पहला स्टेप क्या होगा? सबसे पहला स्टेप होगा स्टार्ट। प्रोग्राम क्या होगा आपका? स्टार्ट होगा, ठीक है। फिर स्टेप टू क्या होगा? स्टेप टू होगा इनपुट। क्या होगा? इनपुट देना। ये दो नंबर है ना, ए और बी, इसको मैं ऐसा लिख देता हूँ, input A and B. A और बी दोनों नंबर का इनपुट आप लेंगे कंप्यूटर में। फिर स्टेप थ्री होगा एडिशन। क्या होगा? एडिशन। स्टेप थ्री क्या होना चाहिए कंप्यूटर में? एडिशन होना चाहिए। ये किसके अंतर्गत आ जाएगा आपका? प्रोसेस के अंतर्गत आ जाएगा। इसको लिखेंगे ए प्लस बी। ये क्या हो गया बेटा आपका? एडिशन, जोड़ना हो गया। फिर स्टेप फोर हो जाएगा आपका, step four output. Step four क्या हो जाएगा? आउटपुट या डिस्प्ले, डिस्प्ले, डिस्प्ले सम। जो भी एडिशन होगा उसको आप डिस्प्ले करेंगे, है ना, तो वो रिजल्ट यहाँ पर आ जाएगा, या डिस्प्ले सम या रिजल्ट कह देते हैं, ये आपको मिलेगा। और स्टेप फाइव होगा इसमें end the program. Step five is end program. तो यहाँ क्या आ जाएगा? एंड। तो बेटा एल्गोरिदम में क्या करते हैं अपन, एक फॉर्मल, एक अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे स्टेप्स बना लेते हैं कि पहले प्रोग्राम चालू होगा, फिर हम इनपुट दे रहे हैं, फिर एडिशन कर रहे हैं या जो भी प्रोसेस कर रहे हैं, फिर उसका आउटपुट आ रहा है और उसके बाद एंड हो जा रहा है, प्रोग्राम एंड हो जा रहा है। तो स्टार्ट से लेके एंड के बीच में जो भी स्टेप्स हो रहे हैं हमारे, ये सभी क्या हो गए? एल्गोरिदम। और इनको वर्बली जब हम समझने के लिए बस लिख रहे हैं तब क्या बोलेंगे? एल्गोरिदम बोलते हैं। इसके बाद होता है flowchart. इसके बाद क्या यूज़ किया जाता है आपका? flowchart का। flowchart के कुछ नोटेशंस होते हैं बेटा, तो flowchart को वैसे नोटेशन दे करके बनाया जाता है। जैसे मैं सबसे पहले एक ओवल शेप बना लेता हूँ, ये ओवल शेप बन गया। ओवल शेप में हमेशा क्या लिखते हैं? स्टार्ट या एंड लिखते हैं, ठीक है। फिर स्टार्ट के बीचों बीच से, ओवल शेप के बीचों बीच से एक एरो लेते हैं और यहाँ पर क्या लेते हैं? इनपुट। क्या लेंगे? इनपुट लेते हैं, या जो हम डेटा डालने वाले हैं। तो जब कभी भी इनपुट लेते हैं तो वो एक पैरेललोग्राम होता है, समानांतर चतुर्भुज होता है, इस तरीके का डायग्राम बनता है बेटा।
और ये एकदम बीचों बीच में आना चाहिए। ये जो एरो आ रहा है आपका, ये कहाँ पे आना चाहिए? एकदम बीचों बीच में आना चाहिए। मैं इसे मिटा करके दोबारा बना देता हूँ। ये इसके एकदम सेंटर में आना चाहिए इस तरीके से। और ये एरो क्या बताता है? डायरेक्शन बताता है कि इसके बाद ये आ रहा है, स्टार्ट के बाद इनपुट आ रहा है। तो इनपुट करेंगे दोनों नंबर्स को। फिर नेक्स्ट जो आएगा वो होगा प्रोसेस। क्या होगा? प्रोसेस होगा। प्रोसेस मतलब एडिशन। तो जो भी प्रोसेस होता है उसको हम लोग रेक्टेंगल में लिखते हैं। एक रेक्टेंगल बनाकर लिखा जाता है, ये रेक्टेंगल, ठीक है। इसे हम क्या बनाकर लिख रहे हैं? रेक्टेंगल बनाकर लिख रहे हैं। तो ये आपका हो जाता है प्रोसेस। और इसमें भी क्या करना पड़ता है, बीच में बीचों बीच क्या आना चाहिए आपका? एरो आना चाहिए ऐसे। अब प्रोसेस के बाद क्या आएगा आपका? आउटपुट आएगा। तो जो भी इनपुट या आउटपुट है वो हमेशा पैरेललोग्राम में ही बनेगा, मतलब समानांतर चतुर्भुज के हिसाब से ही बनेगा। तो ये आपका क्या आ जाएगा, एक पैरेललोग्राम हम यहाँ पर खींच देते हैं ऐसा, ये, और इसमें दे देते हैं आउटपुट। और आउटपुट के बाद फिर से एक ओवल बनाते हैं और ये कर देंगे प्रोग्राम का एंड। यहाँ पे क्या लिख देते हैं, प्रोग्राम एंड। ये भी बीचों बीच आना चाहिए ऐसे। तो flowchart में हम क्या कर रहे हैं, एल्गोरिदम के ही सभी स्टेप्स को कैसे यूज़ कर रहे हैं, एक डायग्राम के फॉर्म में, उसके सिंबल्स के फॉर्म में। तो इसको क्या बोल देंगे, flowchart, ठीक है। इसमें फ्लो को कैसे बता रहे हैं, एरो से बता रहे हैं। तो flowchart क्या होता है ये क्लियर हो गया और कैसे बनाया जा रहा है। फिर एल्गोरिदम में क्या करना था ये क्लियर हो गया आपको। तो ये दोनों चीज़ें मुझे समझानी थी। और इसके बाद मेन होता है प्रोग्रामिंग। क्या आती है? प्रोग्रामिंग आती है। तो प्रोग्रामिंग को तो मैं आपको अलग से बताऊंगा ही, पढ़ाऊंगा। अभी फ़िलहाल आप लोग देख लीजिए, मैं एक प्रोग्राम यहाँ पे बना रहा हूँ जिसमें दो नंबर को हम ऐड करेंगे। तो कभी भी प्रोग्रामिंग लिखने के लिए सबसे पहले सी प्रोग्रामिंग की लाइब्रेरीज को आप यहाँ पर ऐड करें, इंक्लूड, और इसमें अपन इंक्लूड करवा देते हैं अपने जो लाइब्रेरीज है उसको S T D I O dot H. ये हेडर फाइल्स होती हैं इसलिए डॉट एच लिखते हैं इसको। फिर एक और हेडर फाइल इसमें यूज़ होती है इंक्लूड कोनियो, कोनियो डॉट एच। ये दोनों हेडर फाइल्स बेटा हमने यूज़ कर ली। इसके बाद हमारा मेन बेसिक प्रोग्रामिंग का स्ट्रक्चर आता है। तो बेसिक प्रोग्रामिंग का जो स्ट्रक्चर है वो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से होगा। तो basic structure of C program मैं यहाँ पे नोट करता हूँ। Basic structure of C program.
तो c प्रोग्राम का जो बेसिक स्ट्रक्चर है बेटा, इसमें सबसे पहले आपका हेडर फाइल तो आ गया ऊपर, उसको नहीं ले रहा हूँ मैं। इसमें होता है वॉइड मेन, क्या होता है वॉइड मेन, और parenthesis bracket curly braces start होता है और दूसरा करली ब्रेसेस प्रोग्राम के एंड में लगता है। ये प्रॉपर इसी के बीच में, इन्हीं करली ब्रेसेस के बीच में ही प्रोग्राम आपका लिखा जाता है। तो हम इस पे बनाते जाते हैं साइड में और यहाँ नोट भी करते जाते हैं। तो इस तरीके से वॉइड हो गया अपना, वॉइड के साथ मेन और दो ब्रैकेट, ठीक है, और फिर आपका आ जाएगा करली ब्रेसेस। तो करली ब्रेसेस आप देखिए दो तरीके से काम कर सकते हो, या तो कीपैड से भी ले सकते हो या डायरेक्टली आपके पास में ऑप्शन दिया होता है, ठीक है, ये ऑप्शन है, यहाँ से भी आ जाएगा, जो मोबाइल पे ही एंटर करके आप क्रिएट कर सकते हो। अब इसमें आपको एंटर लेना पड़ेगा, है ना, तो एंटर अपन कर लेते हैं। ओके, तो मतलब आप यूज़ कर सकते हो कीपैड उस तरीके से, है ना, और सुविधा के लिए और भी यहाँ पे नोटेशंस रहते हैं। अब ऊपर दबाओगे तो ऊपर चला जाएगा यहाँ से, ठीक है, आप देख पा रहे होगे। और यहाँ पे टैब का भी ऑप्शन है, टैब करके फिर आप प्रोग्राम अपना नोट कर सकते हो। तो हम अभी प्रोग्राम ले रहे हैं यहाँ पे, आ, दो नंबर को ऐड करना है। तो सबसे पहले हमको डिफाइन करना पड़ेगा दो इंटीजर नंबर। तो पहले हम ले लेते हैं I N T, identify करते हैं दो नंबर, जैसे ए और बी, ये वेरिएबल ले लेते हैं और यहाँ पर दे देते हैं एक सेमीकोलन। तो I N T A और बी को क्या ले लिया हमने, आपका इंटीजर ले लिया। इसे आप अलग-अलग भी ले सकते हो, एक साथ भी आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद क्या कराना पड़ेगा अपने को, नंबर की एंट्री करानी पड़ेगी। तो प्रिंट एफ फंक्शन का यूज़ होता है, इसमें लिखेंगे enter, enter your first number, enter your, enter the first number. जिन दो नंबर को ऐड करना है उसमें से फर्स्ट नंबर को हम क्या कराएंगे, कंप्यूटर में एंट्री करवाएंगे, ठीक है। तो ये नोटेशन लिखना पड़ता है उसमें, ठीक है। अब जो भी नंबर यहाँ पे लिखेगा वो, जो भी नंबर प्रोग्रामिंग में हम लिखेंगे उसमें क्या करेंगे, उसको सेव कराएंगे। कंप्यूटर के मेमोरी में क्या कराना पड़ेगा, सेव कराना पड़ेगा। अब चूंकि वो इंटीजर है तो हम परसेंटेज का सिंबल ले सकते हैं और उसमें डी लिखेंगे। ये नोटेशन होता है, ये और अच्छे से मैं बताऊंगा अभी, ये तो स्टार्टिंग क्लास है, बस आपको आइडिया के लिए बता रहा हूँ। और उसमें रहेगा एंड और यहाँ पर ए। तो हमने पहले ए नंबर को यहाँ पे सेव करवा दिया, ठीक है। अब सेम जो फंक्शन है, ये जो दो फंक्शन हमने कराए, इसी को ही हम वापस से यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम उसे पेस्ट करेंगे।
अब इसमें क्या हो जाएगा, अपन लिख देंगे सेकंड नंबर। किसके लिए है ये? सेकंड नंबर के लिए। तो S E C O N D second number, और यहाँ पे आ जाएगा बी। ठीक है, तो दोनों नंबर हमने सेव करा लिया। अब हमको क्या करना था, हमें करना था दोनों का सम। क्या करना था? सम करना था। तो c is equal to एक नया इसमें c ले लेते हैं और यहाँ पर या फिर इसी को सम लिख देते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है, सम लिख देते हैं। सम में इक्वल टू करते हैं और यहाँ पर लेते हैं a plus B, A plus B, और यहाँ पर भी हम सेमी कोलोन ले लेते हैं इस तरीके से। तो ये फॉर्मूला बन गया। ठीक है, अब अपन फिर से प्रिंट एफ फंक्शन यूज़ करेंगे और यहाँ पर sum of two numbers, sum of two numbers ऐसा करके रिजल्ट आ जाएगा हमारा। यहाँ पर भी परसेंटेज डी लगाना पड़ेगा हमको और यहाँ पे यूज़ होगा सम इस तरीके से। और फिर स्क्रीन को होल्ड करना है तो उसके लिए यूज़ करेंगे गेट सी एच, ये गेट सी एच यूज़ कर लेंगे। ओके, सो इसे अब अपन रन करके देखेंगे, लेकिन उससे पहले ये जो है इसे अपन पीछे ले आते हैं। ठीक है, और प्रॉपरली हम इसे डन कर देते हैं। तो ये प्रोग्राम बन गया हमारा दो नंबर को ऐड करने का। चलो कंपाइल करके देखते हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ एरर किया हुआ है, ठीक है, तो सम क्या है उसको हमने आइडेंटिफाई नहीं किया है, तो यहाँ पर हम उसे आइडेंटिफाई कर देते हैं। सम भी क्या है, एक इंटीजर है। अब रन करके देखते हैं क्या होता है। तो देखिए हमारा प्रोग्राम रेडी है। अभी अब मैं इस पर क्या करता हूँ, एक नंबर डालता हूँ, मान लो फोर डाला, ठीक है, तो फोर के बाद पूछ रहा है enter the second number. Second number मैं देता हूँ छः और एंटर करता हूँ, तो देखो यहाँ आ गया sum of two numbers is equal to ten, मतलब दोनों को उसने नंबर को जोड़ दिया है। एक बार और हम रन करते हैं, शायद आप लोग कुछ लोग ना देख पाए हो। यहाँ पर देखिए कोई भी नंबर आप ले सकते हो, बट इंटीजर लेना है, पूर्ण संख्या लेना है। जैसे मैंने नौ ले लिया और मैंने ले लिया वन थाउजेंड। अब देखते हैं इनका सम क्या आता है, तो वन थाउजेंड नाइन। तो इस तरीके से प्रोग्राम आप बनाते हैं और वो एग्जीक्यूट होता है। ठीक है, तो जो भी प्रोग्राम है उसमें हमें पहले आइडेंटिफाई करना होता है। ठीक है, क्या आइडेंटिफाई करना होता है कि वो इंटीजर है कि डेसिमल नंबर है या कैरेक्टर है, ये सब कुछ हमें उसमें बताना पड़ता है। तो मैं यहाँ पर बता देता हूँ, ये सम को मैं एक वेरिएबल के नाम से ले रहा हूँ। तो सभी क्या हो गए, हमारे इंटीजर हो गए। इसके बाद अपने को नंबर की एंट्री करवानी है। ठीक है, नंबर का क्या करवाना है, एंट्री। तो प्रिंट एफ फंक्शन यूज़ होगा, जिसमें अपन जो भी एंट्री करवाना है उसके लिए लिखेंगे एंटर Enter the first number, enter the first number. पहला नंबर को आपको क्या कराना है, एंट्री कराना है, इज इक्वल टू, यहाँ एक स्पेस दे सकते हैं आप, मैंने नहीं दिया था। फिर आपका आ जाएगा सेमी कोलन। अब जो नंबर एंट्री होगा उसको आपको क्या कराना है, सेव कराना है। तो स्कैन एफ का फंक्शन है, यहाँ पर आप देख लीजिए क्या है वो। अगर इंटीजर है तो परसेंटेज डी यूज़ किया जाता है डेटा टाइप, और एंड यूज़ किया जाता है। फिर ये इंटीजर बता दीजिए कौन सा इंटीजर है, तो इंटीजर ए आप यूज़ करना चाह रहे हैं, तो इस तरीके से स्कैन एफ हो जाएगा। फिर आएगा आपका प्रिंट एफ, जहाँ पे आप क्या कराओगे, सेकंड नंबर को एंटर कराओगे, enter the second number is equal to जो भी आपका नंबर है वो एंट्री हो जाएगी। फिर उसे आप क्या कराओगे, स्कैन मतलब मेमोरी में सेव करवाओगे कंप्यूटर के पास, तो परसेंटेज डी इन्वर्टेड कॉमा में रहेगा। फिर कॉमा लेके एंड का, और नेक्स्ट जो इंटीजर है आपका बी है, तो बी के नाम से वो सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको एडिशन करना है तो सम यूज़ करना है, ए प्लस बी करना है, ठीक है, और यहाँ पे आपका ये फॉर्मूला लग जाएगा, प्रोसेस हो गया। फिर आप रिजल्ट कर रहे हो तो प्रिंट एफ और यहाँ पर रिजल्ट मतलब sum of two number, sum of two number, two numbers is equal to, ये यहाँ पे हमको बताएगा। तो यहाँ पे आपको देना है परसेंटेज डी, क्योंकि जो भी वैल्यू है वो इंटीजर होनी चाहिए। फिर आपका आएगा सम, जो भी रिजल्ट के लिए आपने इंटीजर यहाँ पे आइडेंटिफाई कराया है, डिक्लेयर किया है उसके लिए। फिर स्क्रीन को होल्ड करने के लिए आपका जाएगा गेट सी एच, इस तरीके से आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं अभी आपको पूरा प्रोग्राम नहीं बता रहा था, मैं आपको बताया, सबसे पहले मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि कोई भी टास्क है कंप्यूटर से जो परफॉर्म करना है जिसमें c program का आप यूज़ कर रहे हो, तो वो टास्क लिया to add two integer numbers, ठीक है, ए और बी कोई वेरिएबल है जिसमें कोई भी नंबर आप ले सकते हो। तो उसके रेफरेंस में आपको मैंने बताया कि एल्गोरिदम क्या होता है और flowchart क्या होता है। तो एल्गोरिदम आपने समझा, स्टेप्स में हम जो लिखते हैं एक एक मतलब क्या क्या करने वाले हैं। जैसे दो नंबर को जोड़ना है तो वो दो नंबर स्टार्ट करेंगे, फिर दोनों नंबर को इनपुट करना पड़ेगा, फिर वो प्रोसेस होंगे, फॉर्मूला लगेगा, फिर उसका आउटपुट रिजल्ट आएगा, फिर प्रोग्राम एंड हो जाएगा। तो ये प्रोग्राम के पांच स्टेप आपने आइडेंटिफाई किए। इन्हीं के हिसाब से आपने सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन किया। एल्गोरिदम का सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन क्या है, flowchart है।
ठीक है, एक्चुअल में दोनों ही क्या कर रहे हैं, किसी प्रॉब्लम को या किसी टास्क को परफॉर्म करने का, प्रॉब्लम को सॉल्व करने का एक तरीका है। तो कोई भी टास्क को परफॉर्म करना है या किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना है तो उसके लिए आपको एल्गोरिदम लिखना पड़ता है। पहले एल्गोरिदम समझना पड़ेगा, दिमाग में प्रोसेस करोगे कि कैसे कैसे करूँगा मैं। फिर उसी चीज़ को flowchart, मतलब जो सिंबल्स होते हैं उनके माध्यम से डायग्राम के थ्रू उसी को लिखोगे तो क्या होगा, वो flowchart हो गया। और जब उसका कोडिंग करोगे प्रॉपर, मतलब उसको कोड्स में बदलोगे लैंग्वेज के थ्रू, तो वो हो जाता है आपका प्रोग्रामिंग या कोडिंग पार्ट होता है। ये क्या है, कोडिंग। ठीक है, तो आपको समझ में आया होगा वीडियो, है ना। अब चलिए थोड़ा सा प्रोग्राम को दोबारा एक बार देखते हैं। यहाँ पर स्पेस ले लेते हैं। एक फंक्शन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, बहुत काम का फंक्शन है। देखिए अभी यहाँ पर स्पेस आ गया, ठीक है, इक्वल टू के बाद अब यहाँ पे मान लो मैं 67 लिखता हूँ, एंटर करता हूँ, 78 लिखता हूँ, देखिए 145 इसका एडिशन वो दे देगा। तो इस तरीके से आप और भी काम कर सकते हैं, जैसे ये है, इसको मल्टीप्लाई करना है क्रॉस, है ना, तो स्टार यूज़ कर सकते हैं आप यहाँ पे। और सम की जगह आप क्या यूज़ कर सकते हो, प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सिंपल तरीके से आप एक बार बना लिया प्रोग्राम तो उसको मल्टीपल यूज़ कर सकते हो। जैसे एटीन सेवन जा कितना होता है, अट्ठारह सत्ते, तो अट्ठारह हो गया और सात डाल दिया, इक्वल टू है एक सौ छब्बीस। अब यहाँ पे गुणा करने लग गया और प्रोडक्ट बताने लग गया आपको। तो इस तरीके से काम कर सकते हो। और भी बहुत सारी चीज़ें कोडिंग में हम सीख लेंगे। तो ये था पहला वीडियो, और जो आपका यूनिट है, पहला जो चैप्टर है आपका, है ना, तो उसके लिए मैंने बताया है आपको कि क्या-क्या इसके अंदर अपन कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं आपको इस, इसी में सिलेबस दिखाना चाहता हूँ, तो वो सिलेबस मैं आपको दिखाता हूँ पहले, बस एक मिनट वेट करेंगे आप। तो सिलेबस हम देख लेते हैं क्या सिलेबस यहाँ पे होने वाला है हमारा। आम, ओके, तो सिलेबस के लिए अपन थोड़ा सा आपको इसमें दिखाते हैं। ये आप सिलेबस देख सकते हैं, ठीक है। तो सिलेबस में आपका जो सबसे पहला जो चैप्टर है, ये देखिए, ये आपका है सी पी बी एन का सब्जेक्ट, ये आप देख सकते हो, computer programming and basic networking, fourth semester. इसका जो कोर्स कोड है वो है two zero two five four seven three zero two two.
तो इसी में आप देखेंगे जो पहला अपना करिकुलम या कोर्स आउटकम है, write a C program using algorithm, flowchart and expressions. तो आपको एक्सप्रेशंस का यूज़ करना है, flowchart का यूज़ करना है, एल्गोरिदम का यूज़ करके सी प्रोग्रामिंग आपको बनानी है। तो इसके लिए ये दिया हुआ था। अब इसी में आप देखेंगे कि आपका जो यूनिट वन है वो क्या कहता है। तो ये है introduction to c प्रोग्रामिंग। अब इसमें था programming, program logic development using algorithm and flowchart. तो मैंने आपको एक्सप्रेस किया कि क्या होता है एल्गोरिदम और क्या होता है flowchart. अब आपको यूज़ करना है इसी का, flowchart का और एल्गोरिदम का, और छोटे-छोटे आपको टास्क दिए जाएंगे, वो प्रोग्राम्स का आपको एल्गोरिदम और flowchart बना करके कॉपी चेक करवाना है। फिर आपका आ जाएगा basic structure of C program. ये भी मैंने आपको बताया कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है c प्रोग्राम का। फिर डेटा कंसेप्ट ये अगली क्लास में देखेंगे, और छोटा सा प्रोग्राम भी मैंने आपको करके दिखाया है, ठीक है। तो I hope कि आपको क्लियरली यहाँ पे समझ में आई होगी चीज़ें। तो आशा करता हूँ नेक्स्ट वीडियो में अपन आगे चीज़ों को पढ़ेंगे। Thank you so much.